ओम शांति। गुड मॉर्निंग। आज हम सुनेंगे मीठे बाबा की चौदह जुलाई के महावाक्य हैं, जिसमें बाबा ने विशेष जो हम बच्चों को इशारा दिया कि इस शरीर की वैल्यू तभी तक है जब तक आत्मा है है ना? और आत्मा नहीं तो उसको कितना भी सजाए तो व्यर्थ है हाँ? बाकी आत्मा की तो सजावट नहीं है, होती तो शरीर की सजावट है, लेकिन कब तक, जब तक आत्मा शरीर में बैठी हुई है। तो आज बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, इस शरीर की वैल्यू भी तभी है जब इसमें आत्मा प्रवेश करे, लेकिन सजावट शरीर की होती, आत्मा की नहीं होती है। बिंदी लगाएँगे, लिपस्टिक लगाएँगे, हाँ, जो ज्वेलरी पहनेंगे तो सब शरीर को ही पहनाया जाता है, लेकिन तभी तक है जब तक आत्मा है। उसके बाद तो शरीर बेकार हो जाता है, उसको मिट्टी का शरीर कहते हैं। उसकी, उसको कोई घर में भी नहीं रखता, कितना भी सुंदर शरीर हो, कितना भी पोस्ट पोजीशन वाला व्यक्ति हो, लेकिन जब तक आत्मा है तभी तक उसकी वैल्यू है। इसलिए बाबा ने कहा इस वैल्यूबल हीरे को हमें देखना है। प्रश्न है, तुम बच्चों का फर्ज क्या है, तुम्हें कौन सी सेवा करनी है? उत्तर है, तुम्हारा फर्ज है अपने हमजिन्स को नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी बनने की युक्ति बताना। अपने हमजिन्स माना माताएं हैं तो अपने पति को या अपने आ, अपने बराबर के, जैसे माताएं माताओं को सुनाए, भाई भाइयों को सुनाए, हाँ, अपने साथी को, घर परिवार वालों को। तो भाई लोग हैं तो अपनी माताओं को, अपने युगलों को बताएं, बहनें हैं तो अपने पति को बताएं, अपनी हम उम्र माताओं को, बहनों को, सबको सुनाना है ना, उन्हें युक्ति बताना कैसे हम नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी बने। तुम्हें अब भारत की सच्ची रूहानी सेवा करनी है। तुम्हें ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है तो तुम्हारी बुद्धि और चलन बड़ी रिफाइन होनी चाहिए, किसी में मोह जरा भी ना हो। और आज का गीत है, नयनहीन को राह दिखाओ प्रभु, दर दर ठोकर खाओ रे। ओम शांति, डबल ओम शांति। <clears throat> बाबा कह रहे तुम बच्चों को रिस्पॉन्ड करना चाहिए ओम शांति। हमारा स्वधर्म है शांति। तुम अभी शांति के लिए थोड़े ही कहाँ जाएंगे। मनुष्य मन की शांति के लिए साधु संतों के पास भी जाते हैं। अब हम बच्चों को तो जाना नहीं, क्योंकि हमें तो शांति का सागर ही मिल गया, और सागर कभी खुटता नहीं, खत्म नहीं होता, वो तो बना रहता है। तो अब मन बुद्धि तो है आत्मा के ऑर्गन्स, जैसे यह शरीर के ऑर्गन्स हैं वैसे मन बुद्धि और चक्षु।
है ना? चक्षु नेत्र को भी कहते हैं। अब चक्षु जैसे ये नयन है, वैसे वो नहीं है। ज्ञान के नयन, है ना? दिव्य चक्षु विधाता कहते परमात्मा को। तो ज्ञान का नेत्र, बुद्धि का नेत्र। कहते, हे प्रभु, नयनहीन को राह बताओ। अब प्रभु व ईश्वर कहने से वह बाप का लव नहीं आता है। बाप से तो बच्चों को वर्षा मिलता है। यहाँ तो तुम बाप के सामने बैठे हो, पढ़ते भी हो। तुमको कौन पढ़ाते हैं? तुम ऐसे नहीं कहेंगे कि परमात्मा व प्रभु पढ़ाते हैं। तुम कहेंगे शिव बाबा पढ़ाते हैं। बाबा अक्षर तो बिल्कुल सिंपल है। है भी बाप दादा, आत्मा को आत्मा ही कहा जाता है। वैसे वो परम आत्मा है। वह कहते हैं, मैं परम आत्मा यानी तुम्हारा, मैं परमात्मा तुम्हारा बाप हूँ। फिर मुझ परमात्मा का ड्रामानुसार नाम रखा हुआ है शिव। ड्रामा में सबका नाम भी तो चाहिए ना, शिव का मंदिर भी है। भक्ति मार्ग वालों ने तो एक के बदले अनेक नाम रख दिए हैं और फिर ढेर के ढेर मंदिर बनाते रहते हैं। चीज़ एक ही है। सोमनाथ का मंदिर देखो कितना बड़ा है, कितना सजाते हैं। महलों आदि की भी कितनी सजावट रखते हैं। आत्मा की तो कोई सजावट नहीं है। वैसे परमात्मा की भी सजावट नहीं है, वो तो बिंदी है। है ना, आत्मा भी बिंदी, बाबा भी बिंदी, बाकी जो भी सजावट है वह शरीरों की है। बाबा कहते ना हमारी सजावट है, ना आत्माओं की सजावट है। आत्मा है बिंदी, इतनी छोटी बिंदी तो कुछ पार्ट बजा न सके। हाँ, वह छोटी सी आत्मा शरीर में प्रवेश करती है तो शरीर की कितने प्रकार की सजावट होती है। मनुष्यों के कितने नाम है, किंग क्वीन की सजावट कैसे होती है। देखो कितना सजाते हैं छोटे बच्चे को भी सतयुग में देखो श्री कृष्ण कितना सब पहने ओढ़े, कमर में, गले में, कान में, हाँ पैरों में, हाथ में कितना पहनते ओढ़ते। और आत्मा नहीं है तो सब बेकार है। तो बाबा कह रहे किंग क्वीन किस कितनी सजावट करते हैं। देखो आत्मा तो सिंपल बिंदी है। अभी तुम बच्चों ने यह भी समझा है, आत्मा ही ज्ञान को धारण करती है। बाप कहते मेरे में भी ज्ञान है ना, <clears throat> शरीर में थोड़े ज्ञान होता है। तुम मुझ आ, मुझ आत्मा में ज्ञान है, मुझे यह शरीर लेना पड़ता है तुमको सुनाने के लिए। शरीर बिगड़ तो तुम सुन ना सको। अब ये गीत बनाया है, नयनहीन को राह बताओ, क्या शरीर को राह बतानी है? हुँ? शरीर को राह नहीं चाहिए है ना। ज्ञान के नेत्र नहीं है, प्रभु दर दर ठोकर खा रहे, प्रभु आप कहाँ हो तो वो हमें समझाओ। आत्मा ही पुकारती है शरीर को तो नेत्र हैं, दो नेत्र है ना, तीन तो हो ना सके। तीसरे नेत्र का यहाँ मस्तक में तिलक भी देते हैं।
<clears throat> कोई सिर्फ बिंदी मुआफिक देते हैं, कोई लकीर निकालते हैं। बिंदी तो है आत्मा, बाकी ज्ञान का तीसरा नेत्र मिलता है। आत्मा को पहले यह ज्ञान का तीसरा नेत्र नहीं था। कोई भी मनुष्य मात्र को यह ज्ञान नहीं है। ज्ञान देने वाला केवल एक शिव बाबा। तुम हो सर्वोत्तम ब्राह्मण कुल के, तुम जानते हो भक्ति मार्ग और ज्ञान मार्ग में कितना फर्क है। तुम रचता और रचना के आदि मध्य अंत को जानकर चक्रवर्ती राजा बनते हो। जैसे आईसीएस आईसीएस वाले भी बहुत ऊंचा पद पाते हैं, परंतु यहाँ कोई पढ़ाई से एमपी आदि नहीं बनते हैं। यहाँ तो चुनाव होते हैं, वोट्स पर एमपी आदि बनते हैं। अभी तुम आत्माओं को बाप की श्रीमत मिलती है और कोई भी ऐसे नहीं कहेंगे कि हम आत्मा को मत देते हैं। वह तो सब है देह अभिमानी, बाप ही आकर देही अभिमानी बनना सिखलाते हैं। बाबा के क्या करते, देही अभिमानी मानो सोल कॉन्शियस, आत्मा अभिमानी बनना सिखलाते हैं। सब हैं देह अभिमानी। मनुष्य शरीर का कितना भपका रखते हैं। यहाँ तो बाप आत्माओं को ही देखते हैं, शरीर तो विनाशी है। वर्थ नाटे पैनी है, वर्थ नाटे पैनी माना एकदम कौड़ी जैसा, जैसे कौड़ी नहीं कोई वैल्यू नहीं, तो ऐसे आज शरीर की भी देखो कोई वैल्यू नहीं। जानवरों की तो फिर भी खाल आदि बिकती है और मनुष्य का शरीर तो कोई काम नहीं आता है। मनुष्य का शरीर केवल जब तक आत्मा है तो इससे हम अपने जीवन को हीरे तुल्य बना सकते, दूसरों को भी बना सकते, लेकिन मरने के बाद शरीर की कोई वैल्यू नहीं। बाबा आकर के वर्थ पाउंड बनाते हैं, हीरे जैसा बना देते हैं, है ना, इतना वैल्यूबल बना देते कि देखो देवी देवताओं के शरीरों की तो पूजा हो रही आज है। मूर्तियां बनाई पत्थर की तो किसकी है, शरीर की ही देखो पूजा, आत्मा के बारे में तो पता ही नहीं है। तुम बच्चे जानते हो कि अभी हम सो देवता बन रहे हैं, तो यह नशा चढ़ा रहना चाहिए, परंतु यह नशा भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार रहता है। धन का भी नशा होता है। अभी तुम बच्चे बहुत धनवान बनते हो, तुम्हारी बहुत कमाई हो रही है, तुम्हारी महिमा भी अनेक प्रकार की है। तुम फूलों का बगीचा बनाते हो, सतयुग को कहा जाता है गार्डन ऑफ फ्लावर्स। इसका सैपलिंग कब लगता है ये भी किसको पता नहीं। हाँ, बाबा भी देखो लगा रहे ना सैपलिंग माने कलम, तभी देवी देवता धर्म की कलम लग रही है। तुमको बाप समझाते हैं, बुलाते भी हैं, हे बागवान। हम्म?
आओ, उनको माली नहीं कहेंगे। शिव बाबा कौन है? भगवान। और माली तुम बच्चे हो जो सेंटर्स संभालते हो। माली अनेक प्रकार के होते हैं, बागवान एक ही है। मुगल गार्डन के मालिक को पगार भी इतना बड़ा मिलता होगा, जितना अच्छा बनाए बाग गार्डन माली तो उसको उतना ही भाई पेमेंट भी देखो दिया जाएगा। तो यहाँ भी बाबा कहते बगीचा ऐसा सुंदर बनाते हैं जो सब देखने आते हैं। मुगल लोग बहुत शौकीन होते थे, उनकी स्त्री मरी तो ताजमहल देखो बना दिया, उसका नाम चला आता है। कितने अच्छे अच्छे यादगार बनाए हैं। तो बाबा समझाते हैं मनुष्य की कितनी महिमा होती है, और मनुष्य तो मनुष्य ही है। लड़ाई में ढेर के ढेर मरते हैं, फिर क्या करते हैं, घास लेट पेट्रोल डाल के खलास कर देते हैं। कोई तो ऐसे ही पड़े रहते हैं, दफन थोड़ी करते, कुछ भी मान नहीं। हाँ, देखो शरीर का क्या मान है, जब तक आत्मा है तो सब मान है। तो अब तुम बच्चों को कितना नारायणी नशा चढ़ना चाहिए, यह है विश्व के मालिक बने का नशा। सत्यनारायण की कथा है तो जरूर नारायण ही बनेंगे। आत्मा को ज्ञान का तीसरा नेत्र मिलता है, देने वाला है बाप। तीजरी की कथा भी है। इन सब का अर्थ बाप बैठकर बच्चों को समझाते हैं। कथा सुनाने वाले कुछ भी नहीं जानते, अमर कथा भी सुनाते हैं। अब अमरनाथ पर कहाँ दूर दूर जाते हैं, बाप तो यहाँ आकर सुनाते हैं, ऊपर तो सुनाते नहीं हैं। वहाँ थोड़ी पार्वती को बैठ कोई अमर कथा सुनाई, और ऊपर थोड़े परमधाम में कोई सुनाएंगे। ये कथाएं आदि जो बनाई है यह भी ड्रामा में नोंद है, फिर भी होगा। बाप बैठ तुम बच्चों को भक्ति और ज्ञान का कंट्रास्ट बताते हैं। अभी तुमको ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है। कहते हैं ना, हे प्रभु अंधों को राह बताओ। भक्ति मार्ग में पुकारते हैं, बाबा आकर तीसरा नेत्र देते हैं जिसका कोई को भी पता नहीं है सिवाय तुम्हारे। ज्ञान का तीसरा नेत्र नहीं है तो कहेंगे चूचा धुंधकारी है ना। आंखें भी कोई की कैसी होती, कोई की कैसी होती है, कोई तखी होती है, कोई की कंजही होती है, किसकी कैसी होती है, नहीं वैरायटी है। कोई जब देखते हैं जैसे आंखें एकदम नहीं, पलक झपकती नहीं है, सीधा देखें या तो झप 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 झपकती रहती है, वैरायटी आंखें भी होती है। कोई की बहुत शोभावान होती आंखें, फिर उस पर इनाम मिलता है, फिर नाम रखते मिस इंडिया, मिस फलानी, <laughs> है ना। देखो दुनिया में क्या क्या होता है, कहेंगे मृग नयनी, तो नयन, नयनों की भी बहुत महिमा होती है। तुम बच्चों को अब बाप से क्या, देखो बाबा क्या से क्या बना देते, वहाँ तो नेचुरल ब्यूटी रहती है। कृष्ण की इतनी महिमा होती है, क्यों है? क्योंकि सबसे जास्ती ब्यूटीफुल बनते हैं। श्री कृष्ण कितना ब्यूटीफुल, देखो तो मन खुश हो जाता है। मंदिर कहीं भी देखेंगे श्री कृष्ण के बहुत प्यारा बनाते श्री कृष्ण को, कितना सुंदर, कितना मनमोहक हूँ तो इसलिए उनकी सबसे जास्ती महिमा है। नंबर वन में कर्मातीत अवस्था को पाते हैं ना, इसलिए नंबर वन में उनका गायन है। यह भी बाप समझाते हैं बैठकर, बाबा बार बार कहते, बच्चे मन मना भव, हे आत्माएँ अपने बाप को याद करो। बच्चों में भी नंबरवार तो है ना, लौकिक बाप को भी समझो, पाँच बच्चे हैं, उनमें जो बहुत सयाना होगा उनको नंबर वन रखेंगे। माला का दाना हुआ ना, कहेंगे यह दूसरा नंबर है, यह तीसरा नंबर है, एक जैसे कभी नहीं होते हैं। बाप का प्यार भी नंबरवार होता है। वह है हद की बात, यह है बेहद की बात। जिन बच्चों को ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है, उनकी बुद्धि और चलन आदि बड़ी रिफाइन होती है। एक किंग ऑफ फ्लावर होता है, तो यह ब्रह्मा और सरस्वती किंग क्वीन फ्लावर ठहरे, ज्ञान और याद दोनों में तीखे हैं। तो मम्मा बाबा को बाबा क्या कह रहे हैं, ये हैं किंग क्वीन फ्लावर। इतना अच्छा पुरुषार्थ किया मम्मा ने, बाबा ने। हाँ, तुम बच्चे जानते हो हम देवता बनते हैं, मुख्य आठ रत्न बनते हैं। पहले पहले है फूल, फिर युगलदाना ब्रह्मा सरस्वती। माला सिमरते हैं ना, वास्तव में तुम्हारा पूजन नहीं है, सिमरण है। तुम्हारे ऊपर फूल नहीं चढ़ सकते। फूल तब चढ़े जब शरीर भी पवित्र हो। हम्म, बाबा क्या कह रहे हैं, फूल तब चढ़ाए जाएं जब शरीर भी पवित्र मिले। तो ऐसे को थोड़े ना चढ़ाएंगे कोई फूल। यहाँ कोई का भी शरीर पवित्र नहीं है, सब विष से पैदा होते हैं, इसलिए विकारी कहा जाता है। इन लक्ष्मी नारायण को कहते ही हैं संपूर्ण निर्विकारी। बच्चे तो पैदा होते होंगे ना, ऐसे नहीं कोई ट्यूब से बच्चा पैदा हो जाएगा, जैसे यहाँ नहीं टेस्ट ट्यूब बेबी होते, तो बाबा कह रहे वहाँ ऐसे बच्चे नहीं होते। ये भी सब समझने की बातें हैं। तुम बच्चों को यहाँ सात रोज भट्टी में बिठाया जाता है। भट्टी में ईंटें आदि, ईंटें कोई तो पूरी पक जाती, कोई कच्ची रह जाती है। ऐसे ही बाबा के यज्ञ में यहाँ पे भी योग भट्टी करते हैं ना, तो कोई तो एकदम परिपक्व हो जाती है आत्मा, नंबर वन बन जाती, कोई कच्ची रह जाती, कोई टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है ना, तो वैरायटी है।
<clears throat> तो बाबा कह रहे भट्टी का मिसाल देते हैं। अब ईंट की भट्टी का थोड़े शास्त्रों में कोई वर्णन हो सकता है। फिर उसमें बिल्ली की भी बात है। गुल बकावली की कहानी में भी बिल्ली का नाम दिखाया है कि दीपक को बुझा देती थी। तुम्हारा भी ये हाल होता है, माया बिल्ली विघ्न डालती है। कहानियाँ सुनाते हैं ना कि आग लगी और बिल्ली के पुंगरे बच गए। बच्चे थे उसके आवा में, वो नहीं जले, बाकी थे को कितना आग लगी। तो वैसे यहाँ की बात है, बाबा कहते तुम बच्चे जो है ना माया की अग्नि में तुम बच जाएँगे, उसमें सेफ रहेंगे। शुरू में भी यज्ञ की जब हुई तो लाखा गृह था जहाँ बाबा बच्चों को सबको रखते थे, सब बच्चे रहते थे, तो उसमें किसी ने आग लगा दी सब विरोधियों ने, लेकिन बाबा तो जानी जाननहार, सब बच्चों को सेव कर लिया। तो बिल्ली माया बिल्ली की बात है जो तुम्हारी अवस्था को ही बाबा कह रहे गिरा देती है। देह अभिमान है पहला नंबर, फिर और विकार आते हैं, मोह भी बहुत होता है। बच्ची कहे मैं भारत को स्वर्ग बनाने की रूहानी सेवा करूंगी, और मोहवश माँ बाप कहते हम अलाउ नहीं करेंगे। ये भी कितना मोह है। तुम्हें मोह की बिल्ली या बिल्ला नहीं बनना है। बिल्ली भी क्या कहती, मैं आऊँ मैं आऊँ, हाँ मैं आऊँ, तो वो आने को कहती है। और बाबा कहते नहीं बिल्ली के पास नहीं जाना, माया बिल्ली क्या करेगी, वो पंजा मार देती है, नुकसान करती है। तुम्हारी एम ऑब्जेक्ट ही ये है, हाँ लक्ष्मी नारायण जैसा बनने की। तुम्हारा भी फर्ज है अपने हम जिन्स की सेवा करना, भारत की सर्विस करना। तुम जानते हो हम क्या थे, क्या बन रहे हैं। अब फिर पुरुषार्थ करो राजाओं का राजा बनने के लिए। तुम जानते हो हम अपना राज्य स्थापन करते हैं, कोई तकलीफ की बात नहीं है। विनाश के लिए भी ड्रामा में युक्ति रची हुई है। आगे भी मूसलों से लड़ाई लगी थी। जब तुम्हारी पूरी तैयारी हो जाएगी, सब फूल बन जाएंगे, तब विनाश होगा। कोई किंग ऑफ फ्लावर है, कोई गुलाब है, कोई मोतिया है। हाँ बाबा के देखो कितने वैरायटी फूल बच्चे। हर एक अपने को अच्छी रीति समझ सकते हैं कि हम अक के फूल हैं, वह कौन से फूल हैं, अक हैं या फूल हैं। बहुत है जिनको ज्ञान की कुछ भी धारणा नहीं होती है। तो बाबा कहते नंबर वार तो बनेंगे ना, या तो बिल्कुल हाईएस्ट या तो बिल्कुल लोएस्ट। राजधानी यहाँ ही बनती है। शास्त्रों में तो दिखाया है पांडव गल मरे, फिर क्या हुआ कुछ भी पता नहीं। कथाएं तो बहुत बनाई हैं, ऐसी कोई बात है नहीं। अभी तुम बच्चे कितने स्वच्छ बुद्धि बनते हो, बाबा तुमको बहुत प्रकार से समझाते रहते हैं। कितना सहज है, सिर्फ बाप को और वर्षे को याद करना है।
बाप कहते, मैं ही पतित पावन हूँ, तुम्हारी आत्मा और शरीर दोनों पतित हैं। अब पावन बनना है, आत्मा पवित्र बनती है तो शरीर भी पवित्र बनता है। अभी तुमको बहुत मेहनत करनी है। बाबा कहते, बच्चे अभी बहुत कमज़ोर हैं। हाँ क्या रिजल्ट बाबा सुना रहे, बच्चे बहुत कमज़ोर हैं, याद भूल जाती है बाबा की। बाबा खुद अपना अनुभव बताते हैं, भोजन पर याद करता हूँ, शिव बाबा हमको खिलाते हैं, फिर भूल जाते हैं, फिर स्मृति में आता है। तुम्हारे में भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार है। कोई तो बंधन मुक्त होते हैं, फिर फंस मरते हैं, धर्म के भी बच्चे बना लेते हैं। हाँ, कई होते हैं ना, जैसे उनको बाल बच्चे नहीं फ्री हैं तो वो मेहनत कर सकते हैं, बाबा का बने ज्ञान सुने, लेकिन क्या करेंगे फिर गोद ले लेते बच्चे, उसमें फंस जाते फिर। अभी तुम बच्चों को ज्ञान का तीसरा नेत्र देने वाला बाप मिला हुआ है। इनको फिर नाम दिया है तीजरी की कथा, अर्थात तीसरा नेत्र मिलने की कथा। अब तुम नास्तिक से आस्तिक बनते हो। बाबा कह रहे बच्चे जानते हैं बाप बिंदी है, ज्ञान का सागर है। वह तो कह देते नाम रूप से न्यारा है। बाबा कह रहे अरे ज्ञान का सागर तो जरूर ज्ञान सुनाने वाला होगा ना। इनका रूप भी लिंग दिखाते हैं, फिर उनका नाम रूप से न्यारा कैसे कह सकते हैं ना। बाबा कह रहे लिंग रूप दिखाते तो ना शिवलिंग रूप, फिर शिव बाबा भी कहेंगे, परमात्मा भी कहेंगे, तो नाम रूप से न्यारा कहाँ हुआ। सैकड़ों नाम रख दिए हैं और एक तरफ कहेंगे नाम रूप से न्यारा है। बच्चों की बुद्धि में अब ये सारा ज्ञान अच्छी रीति रहना चाहिए। दुनिया वाले तो बहुत कुछ कहते हैं, लेकिन बाबा कहते तुमको ज्ञान मिला है तो अब अच्छी रीति बुद्धि में ये ज्ञान चलना चाहिए। कहते भी हैं परमात्मा ज्ञान का सागर है। कितना सागर? जो कहते सारा जंगल कलम बनाओ तो भी उसका अंत नहीं हो सकता। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार नमस्ते और गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया, बेहद दिल से बाबा का शुक्रिया।
अभी सुनेंगे धारणा के लिए मुरली का मुख्य सार है। अभी हम बाप द्वारा वर्थ पाउंड बने हैं। हम सो देवता बनने वाले हैं, इसी नारायणी नशे में रहना है। बंधन मुक्त बनकर सेवा करनी है, बंधनों में कभी फंसना नहीं है। सेकंड पॉइंट है, ज्ञान योग में तीखे बनकर मात पिता समान किंग ऑफ फ्लावर बनना है और अपने हम जिन्स की भी सेवा करनी है। और आज का वरदान है मीठे बाबा का, क्यों क्या के क्वेश्चन की जाल से सदा मुक्त रहने वाले विश्व सेवाधारी चक्रवर्ती भव। हम्म, क्यों क्या के क्वेश्चन की जाल से सदा मुक्त रहने वाले विश्व सेवाधारी चक्रवर्ती भव। बाबा ने कहा, जब स्वदर्शन चक्र राइट तरफ घुमान चलने के बजाय रॉन्ग तरफ चला जाता है, तब माया जीत बनने के बजाय पर के दर्शन के उलझन के चक्र में आ जाते हो। एक है स्वदर्शन और दूसरा है परदर्शन। तो जब स्वदर्शन करते तो सीधा चलता है और उसको पलट दिया तो परदर्शन हो जाता, जिसमें फिर क्यों और क्या के क्वेश्चन की जाल बन जाती है। ये ऐसे क्यों करता है, ये ऐसे क्यों बोलता है, हाँ इसको ऐसे नहीं करना चाहिए, तो क्या क्यों ऐसे वैसे कितने जाल है जो स्वयं ही रचते हैं और फिर स्वयं ही फंस जाते हैं। इसलिए नॉलेजफुल बन स्वदर्शन चक्र फिराते रहो। तो क्यों क्या के क्वेश्चन की जाल से मुक्त हो, योग युक्त जीवन मुक्त चक्रवर्ती बन <clears throat> स्वदर्शन चक्र फिराते रहो। तो क्यों क्या के क्वेश्चन की जाल से मुक्त हो, योग युक्त जीवन मुक्त चक्रवर्ती बन बाप के साथ विश्व कल्याण की सेवा में चक्र लगाते रहेंगे। विश्व सेवाधारी चक्रवर्ती राजा बन जाएंगे। और आज का स्लोगन है, प्लेन बुद्धि से प्लान को प्रैक्टिकल में लाओ तो सफलता समाई हुई है। हाँ, प्लेन बुद्धि से प्लान को प्रैक्टिकल में लाओ तो सफलता समाई हुई है। कोई भी प्लान बनाते हैं पहले अपनी बुद्धि को एकदम साफ रखना। और आज का स्वमान भी याद रखेंगे, मैं आत्मा विश्व सेवाधारी चक्रवर्ती हूँ।
और आज अव्यक्त इशारे की फोर्टीन्थ पॉइंट है, जैसे कोई के ऊपर किसका हाथ होता है तो वह निर्भय और शक्ति रूप हो, कोई भी मुश्किल कार्य करने को तैयार हो जाता है। कहते हैं ना, इनका हमारे ऊपर हाथ है, इनकी कृपा है, आशीर्वाद है। हाँ, आज प्राइम मिनिस्टर है, कोई बड़े पद पर है, हम कहें उसका हाथ है हमारे सिर पर, वो हमको सपोर्ट देगा, तो देखो कठिन से कठिन काम करने को भी वो तैयार हो जाता है। तो इसी रीति बाबा कह रहे हैं कि जब श्रीमत रूपी हाथ अपने ऊपर सदा अनुभव करेंगे, यहाँ बाबा का हाथ कौन सा है? श्रीमत रूपी हाथ है ना, तो कोई भी मुश्किल परिस्थितियों व विघ्नों से घबराएंगे नहीं। हाथ की मदद से हिम्मत से सामना करना सहज अनुभव करेंगे। कितना भी भयानक स्थान है, लेकिन साथी शूरवीर है तो कैसा भी कमजोर शूरवीर हो जाता है। हम्म, हमारा साथी कितना शक्तिशाली है, हम भले कमजोर हैं तो कमजोर भी शूरवीर बन जाता है। अच्छा, ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।